संजय बोले वैसी कायरता से व्याप्त हुए उन अर्जुन के प्रति जो की विसाद कर रहे हैं और आंसों के कारण जिनके नेत्रों की देखने की शक्ती अब रुद्ध हो रही है। भगवान मधुसूदन यह वचन बोले। स्री भगवान बोले हे अर्जुन इस विसम अबसर पर तुम्हें यह कायरता कहां से प्राप्त हुई जिसका कि स्रेष्ठ पुरुस सेवन नहीं करते जो स्वर्ग को देने वाली नहीं है और कीर्ती करने वाली भी नहीं है। हे प्रिथानंदन अर्जुन इस नपुन सकता को मत प्राप्त हो क्योंकि तुम्हारे में यह उचित नहीं है। हे परंतप हुर्दय की इस तुछ द्वर्बलता का त्याग करके युद्ध के लिए खड़े हो जाओ। मैं भिक्षा का अन खाना भी स्रेष्ट समझता हूं क्योंकि गुरु जनों को मार कर यहां रक्त से सने हुए तथा धन की कामना की मुख्यता वाले भोगों को ही तो मैं भोगूंगा। हम यह भी नहीं जानते कि हम लोगों के लिए युद्ध करना और न करना इन दोनों में से कौन सा अत्यंत स्रेष्ट है। अध्वा हम उन्हें जीतेंगे या वे हमें जीतेंगे जिनको मार कर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही ध्रितराष्ट के सबंधी हमारे सामने खड़े हैं। कायरता रोप दोस से तिरस्कृत स्वभाव वाला और धर्म के विसे में मोहित अंतह करन वाला मैं आप से पूचता हूँ कि जो निश्चित कल्यान करने वाली हो वह बात मेरे लिए कहिए। मैं आपका शिश्य हूँ आपके शर्ण हुए मुझे शिक्षा देजिए। कारण के पृत्वी पर धन, धान्य, सम्रिध और शत्रु रहित राज्य तथा स्वर्ग में देवताओं का आधिपत्य मिल जाए तो भी इंद्रियों को सुखाने वाला मेरा जो शोक है वह दूर हो जाए। ऐसा मैं नहीं देखता हूँ। संजय बोले, हे शत्रुतापन द्रितराष्ट, ऐसा कहकर निद्रा को जीतने वाले अर्जुन, अंतरियामे भगवान गोविंद से मैं युद्ध नहीं करूँगा, ऐसा साप साप कहकर चुप हो गए। हे भर्तवनशूद भवद्रितराष्ट, दोनों सेनाओं के मध्य भाग में विसाद करते हुए उस अर्जुन के प्रती हंसते हुए से भगवान रिशीकेश यह वचन बोले, स्री भगवान बोले, तुमने शोक न करने युग्य का शोक किया है, और विद्धता की बातें कर रहे हो, परंतो जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए पंडित लोग शोक नहीं करतें, किसी काल में मैं नहीं था और तू नहीं था, तथा ये राजा लोग नहीं थे, यहा बात भी नहीं है, और इसके बाद भविश्य में मैं तू और राजा लोग हम सभी नहीं रहेंगे यह बात भी नहीं है देहधारी के इस मनुस्य शरीर में जैसे बालकपन जवानी और वृधावस्था होती है ऐसे ही दूसरे शरीर की प्राप्ती होती है इस विसे में धीर मनुस्य मोहित नहीं होता हे कुंती नंदन इंद्रियों के विसे जड़ पदार्थ तो शीत अर्थात अनकूलता और उूष्ण अर्थात पतिकूलता के द्वारा सुख और दुख देने वाले हैं तथा आने जाने वाले और अनित्य हैं हे भरतवन्शी अर्जुन उनको तुम सहन करो कारण की हे पुर्षों में स्रेष्ट अर्जुन सुख दुख में सम रहने वाले जिस बुद्धिमान मनुस्य को ये मात्रास पर्ष अर्थात पदार्थ विचलित अर्थात सुखे दुखी नहीं करते वहां अमर होने में समर्थ हो जाता है अर्थात वह अमर हो जाता है असत का तो भाव अर्थात सत्ता विद्यमान नहीं है और सत्त का अभाव विद्यमान नहीं है तत्वदर्शी महापुर्शों ने इन दोनों का ही तत्वदेखा अर्थात अनुभव किया है अविनाशी तो उसको जान जिससे यह संपूर्ण संसार व्यापत है उस अविनाशी का विनाश कोई भी नहीं कर सकता अविनाशी जानने में ना आने वाले और नित्य रहने वाले इस शरीरी के ये देह अंतवाले कहे गए है इसलिए हे अरजन तुम युद्ध करो जो मनुस्य इस अविनाशी शरीर को मारने वाला मानता है और जो मनुस्य इसको मरा मानता है वे दोनों ही इसको नहीं जानते क्योंकि यह न मारता है और न मारा जाता है यह शरीरी न कभी जन्मता है और न मरता है तदा यह उत्पन होकर फिर होने वाला नहीं है यह जन्मरहित नित्य निरंतर रहने वाला शाश्वत और अनादी है शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता हे प्रिथानंदन जो मनुस्य इस शरीरी को अविनाशी नित्य जन्मरहित और अव्यय जानता है वह कैसे किसको मारे और कैसे किसको मरवाए मनुस्य जैसे पुराने कपड़ों को छोड़ कर दूसरे नए कपड़े धारन कर लेता है ऐसे ही देही पुराने शरीरों को छोड़ कर दूसरे नए शरीरों में चला जाता है शस्त्र इस शरीरी को काट नहीं सकते अगनी इसको जला नहीं सकती जल इसको गीला नहीं कर सकता और वायू इसको सुखा नहीं सकती यह शरीरी काटा नहीं जा सकता यह जलाया नहीं जा सकता यह गीला नहीं किया जा सकता और यह सुखाया भी नहीं जा सकता कारण की यह नित्य रहने वाला सब में परिपूर्ण, अचल, स्थिर, स्वभाव वाला और अनादी है यह देही प्रतेक्ष नहीं दिखता, यह चिंतन का विसे नहीं है और यह निर्विकार कहा जाता है आतह इस देही को ऐसा जानकर शोक नहीं करना चाहिए हे महाबाहो, अगर तुम इस देही को नित्य पैदा होने वाला, अत्व नित्य मरने वाला भी मानो तू भी तुमें इस प्रकार शोक नहीं करना चाहिए कारण की पैदा हुए की जरूर मृत्य होगी और मरे हुए का जरूर जन्म होगा अतह इस जन्म मरन रूप परिवर्तन के प्रवाह का निवारन नहीं हो सकता अतह इस विजय में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए हे भारत, सभी प्राणी जन्म से पहले अप्रकट थे और मरने के बाद अप्रकट हो जाएंगे केवल बीज में ही प्रकट दिखते हैं अतह इसमें शोक करने की बात ही क्या है कोई इस शरीरी को आश्चरे की तरह देखता अर्थात अनुभव करता है और वैसे ही दूसरा कोई इसको आश्चरे की तरह वर्णन करता है सबके देह में यह देही नित्य ही अवध्या है इसलिए संपूर्ण प्राणियों के लिए अर्थाद किसी भी प्राणी के लिए तुम्हें शोप नहीं करना चाहिए और अपने क्षात्र धर्म को देख कर भी तुम्हें विकंपित अर्थाद कर्तव्य कर्म से विचलित नहीं वे एक शत्रिय बड़े सुखी अर्थात भाग्यशाली हैं जिनको ऐसा युद्ध प्राप्त होता है अब अगर तु यह धर्म में युद्ध नहीं करेगा तो अपने धर्म और कीर्ती का त्याग करके पाप को प्राप्त होगा और सब प्राणी भी तेरी सदा रहने वाली अपकीर्ती का कथन अर्थात निंदा करेंगे वो अपकीर्ती सम्मानित मनुस्य के लिए मृत्यू से भी बढ़कर दुखदाई होती है तथा महारथी लोग तुझे भहे के कारण युद्ध से हटा हुआ मानेंगे जिनकी धारणा में तु बहु मान्य हो चुका है उनकी दृष्टी में तु लगता को प्राप्त हो जाएगा तेरे शत्रू लोग तेरी सामर्थ्य की निंदा करते हुए बहुत से ना कहने योग्यवचन भी कहेंगे उससे बढ़कर और दुख की बात क्या होगी अगर युद्ध में तु मारा जाएगा तो तुझे स्वर्ग की प्राप्ती होगी और अगर युद्ध में तु जीत जाएगा तो प्रिथ्वी का राज्यब होगेगा अतह हे कुंती नंदन तु युद्ध के लिए निश्चे करके खड़ा हो जा जय पराजय लाब हानी और सुख दुख को समान करके फिर युद्ध में लग जा इस प्रकार युद्ध करने से तु बाब को प्राप्त नहीं होगा हे पार्थ यह समबुध्धी तेरे लिए पहले सांख्ययोग में कही गई और अब तु इसको कर्म योग के विशे में सुन जिस समबुध्धी से युक्त हुआ तु कर्म बंधन को त्याग कर देगा मनुस्य लोक में इस समबुध्धी रूप धर्म के आरंभकानाश नहीं होता तथा इसके अनुष्ठान का उल्टा फल भी नहीं होता और इसका थोड़ा सावी अनुष्ठान जन्म मरन रूप महान भय से रक्षा कर लेता है हे कुरुनंदन इस समबुध्धी की प्राप्ती के विशे में निश्चय वाली बुद्धी ही कही होती है जिनका एक निश्चय नहीं है ऐसे मनुष्यों की बुद्धियां अनंत और बहुत शाखाओं वाली ही होती है हे प्रिथानंदन जो कामनाओं में तनमय हो रहे हैं स्वर्ग को ही स्रेष्ठ मानने वाले हैं वेदों में कहे हुए सकाम कर्मों में प्रीती रखने वाले हैं भोगों के सिवाए और कुछ है ही नहीं ऐसा कहने वाले हैं वे अविवे की मनुष्य इस पृकार की जिस पुस्पित अर्थात दिखाओ शोभा युक्तवाणी को कहा करते हैं जो की जन्म रूपी कर्म भल को दीने वाली है तथा भोग और ऐशोर्य की प्राप्ति के लिए बहुत सी क्रियाओं का वर्णन करने वाली है। उस पुस्पितवानी से जिसका अंतहकरण हर लिया गया है अर्थाद भोगों की तरफ खींच गया है और जो भोग तथा ऐशोर्य में अध्यन्त आसकत हैं उन मनुस्यों की परमात्मा में एक निश्चे वाली बुद्धी नहीं होती। वेद तीनों गुणों के कारे का ही वर्णन करने वाले हैं। हे अर्जन तू तीनों गुणों से रहित हो जा। राग द्वेसादी द्वंद्वों से रहित हो जा। निरंतर नित्यवस्तु परमात्मा में स्थित हो जा। योग अक्षेम की चाहना भी मत रख और परमात्म सब तर्व से परिपूर्ण महान जलाशय के प्राप्त होने पर चोटे गड़ों में भरे जल में मनुस्य का जितना प्रयोजन रहता है अर्थात कुछ भी प्रयोजन नहीं रहता। करने में भी आसकती ना हो। हे धनन जये तू आसकती का त्याग करके सिध्धी असिध्धी में सम होकर योग में स्थित हुआ कर्मों को कर्म क्योंकि समत्व ही योग कहा जाता है। से युक्त मनुस्य यहां जीवी तवस्था में ही पुन्य और पाप दोनों का त्याग कर देता है। समत्व तू योग अर्थाद समत्व में लग जा क्योंकि कर्मों में योग ही कुशलता है। कारण की समता युक्त बुद्धिमान साधक कर्म जन्य फल का अर्थाद संसार मातर का त्याग करके जन्म रूप बंधन से मुक्त होकर निर्विकार पद को प्राप्त हो जाते हैं। जिस समय तेरी बुद्धी मोहरूपी दल दल को भली भांती तर जाएगी उसी समय तू सुने हुए और सुनने में आने वाले भोगों से वैराग्य को प्राप्त हो जाएगा। उह स्थिर बुद्धी वाला मनुस्य कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है, अर्थात व्यवहार कैसे करता है। स्री भगवान बोले, हे प्रिथा नंदन, जिस काल में साधक मन में आई संपूर्ण कामनाओं का भली भांती त्याग कर देता है, और अपने आप से अपने आप में ही संतुष्ट रहता है, उस काल में वह स्थिर बुद्धी कहा जाता है। दुखों की प्राप्ती होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, और सुखों की प्राप्ती होने पर जिसके मन में स्प्रीहा नहीं होती, तथा जो राग, भय और कुरूध से सरवता रहित हो गया है, वह मन नशील मनुस्य, स्थिर बुद्धी कहा जाता है। सब जगह आसकती रहित हुआ जो मनुस्य उस उस शुब अशुब को प्राप्त करके ना तो प्रसन होता है और ना दूइस करता है उसकी बुद्धी स्थिर है। जिस तरह कच्छुआ अपने अंगों को सब और से समेट लेता है ऐसे ही जिस काल में वह कर्म योगी इंद्रियों के विशियों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तब उसकी बुद्धी स्थिर हो जाती है। नर्थात उसकी संसार में रस बुद्धी नहीं रहती। कारण की हे कुंती नंदन रस बुद्धी रहने से यतन करते हुए विद्वान मनुस्य की भी प्रमतनशील इंद्रियों उसके मन को बलपूर्वक भर लेती है। कर्म योगी साधक उन संपूर्ण इंद्रियों को वश्मे करके मेरे परायन होकर बैठे। क्योंकि जिसकी इंद्रियों वश्मे है उसकी बुद्धी स्तिर है। विशियों का चिंटन करने वाले मनुस्य की उन विशियों में आसकती पैदा हो जाती है। आसक्ति से कामना पैदा होती है, कामना से बाधा लगने पर क्रोध पैदा होता है, क्रोध होने पर सम्मोह अर्थाद मूड भाव हो जाता है, सम्मोह से स्मृति भ्रष्ट हो जाती है, स्मृति भ्रष्ट होने पर बुध्धि अर्थाद विवेक का नाश हो जाता है, बुध् में की हुई इंद्रियों के दोरा विस्यों का सेवन करता हुआ अंतह करण की निर्मलता को प्राप्तु होने पर साधक के संपूर्ण दुखों का नाश हो जाता है और ऐसे शुद्ध चित्वाले साधक के बुद्धि निसंदेह बहुत जल्दी परमात्मा में स्थिर हो जाती जिसके मन इंद्रियां सियमित नहीं है ऐसे मनुस्य की विवसायात्मिका बुद्धी नहीं होती और विवसायात्मिका बुद्धी नहीं होने से उस अयुक्त मनुस्य में इस काम भाव अत्वा करतव्य परायनता का भाव नहीं होता इस काम भाव नहीं होने से उसको शांती न मनुस्य को सुख कैसे मिल सकता है अशांती का मूल कारण कामना है जब तक मनुस्य के भीतर किसी प्रकार की कामना है तब तक उसे शांती नहीं मिल सकती कामना युक्त चित सदा अशांत ही रहता है कारण की अपने अपने विस्यों में विचरती हुई इंद्रियों में से ये कह इंद्रिय जिस मन को अपना अनुगामी बना लेती है वह अकेला मन जल में नौका को वायू की तरह उसकी बुद्धी को हर लेता है। वह तत्व को जानने वाले मुनी की दृष्टी में रात्री है। संपूर्ण कामनाओं का त्याग करके स्प्रिहा रहित, ममता रहित और आहंता रहित होकर आचरण करता है वह शान्ती को प्राप्त होता है। प्रिथानन यह ब्रामी स्थिती है। इसको प्राप्त होकर कभी कोई मोहित नहीं होता। इस स्थिती में यदि अंतकाल में भी स्थित हो जाए तो निरवान अर्थात शान्त ब्रह्म की प्राप्ती हो जाती है। इस प्रकार स्रीमत भगवत गीता में यह सांख्या योग नाम का दूसरा अध्याया पूर्ण होता है। जैए स्री कृष्णा।